साल 2022 में IPL के लिए लगा क्रिकेटर्स का बिग बाजार जहां पर तमाम बड़े-बड़े क्रिकेटर्स पे हुई पैसो की बहुचार नमस्कार आप देख रहे हैं हमारी ये स्पेशल कवरेज और मैं हूँ राजी मिश्राज बात करेंगे IPL में पैसो की बरसात को लेकर और ये पैसो की बरसात हुई भारती खिलाडियों पर जहांपर टॉप पाँच भारती खिलाडी रहे IPL के आउक्शन के पहले दिन यानि के मेगा आउक्शन में मेगा तरीके से भारती खिलाडी चाहर है एक तरफ जहां इशान किशन ते जहों सबसे बड़ी बोली लगी उन पर वहीं गेंबाज गेंबाजों के अगर बात करें तो वहाँ पर दीपक शहर और अवेश खान जैसे युवा तेज गेंबाजों ने जमकर बाजी मारी वहीं कुछ खिलाडियों को निराशा भी हाथ लगी जहां पर मसलन सुरेश रैना और अमित मिश्रा जैसे एक्स्पीरेंस खिलाडियों को इस आउक्शन के पहले दिन जगा नहीं मिली निकिन उमीद की जा रही है कि आईपियल सीजन के लिए जो अगला सीजन आने वाला है उसके लिए जो अगले दिन बोली लगी उसमें इन युवा खिलाडियों को जगा जरूर मिलेगी पाँच बड़े खिलाडियों के पर हम बाचीत करेंगे साथ ही उन तेज गिंदबाजों पर भी बाचीत करेंगे जिन पर जम कर पैसा लुटाया फ्रेंचाइजियों ने तमाम बड़ी बातें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं और ये पाँच बड़ी बातें आईपिल के मेगा उक्षन के पहले दिन की हैं जहांपर इशान किशन ने बाजी मारी जहांपर शांदार प्रदर्शन के बन पर प्रसिद कृष्णा और आवेश खान जैसे कि इन बाजों ने आउक्षन में मेफिल लूटने का काम किया वही अगर हम बलेबास ही की बात करें तो रहुल पांडेया जैसे अनकैप्ट खिलाडी भी थे जिन्होंने मेफिल लूटने का काम किया यानि कि कुल मिलाकर भारती खिलाडी आईपिल के इस मेगा उक्ष अपने शांदार प्रदर्शन के दम पर दिल लूटने का काम किया आप इन सभी मुद्धों पर आगे बादशीत कर लेते हैं हमारे साथ हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट का पैनल जुड़ चुका है राच्कमा शर्मा जी हमारे साथ है और रिटन दर सोडी भी हमारे साथ टॉप पाँच खिराड़ी सभी के सभी भारती रहे आई पेल आउक्षन के पहले दिन जिन पर जमकर पैसो की बरसाथ हुई रिटन दर ये इस सवाल का जवाब आप देने जरा जी आप बिलकुल अजीव आज आउक्षन का दिन बड़ा दिन था तमाम इंडियन प्लेयर्स के लिए पैसो की बरसाथ हुई है और वो इसलिए हुई है चुकि बोग प्लेयर्स जो प्रूबन मैच मेंनर हैं जिन्होंने हाल में बहुत अच्छी पॉम दिखाई है बेशा किशान किशन की हम बात करें शिकर धवन की हम बात करें श्रे सहियर की हम बात करें अधीपक चेहर की यह जैसे अभी आपने बात की आप बीन मैसिव पर्फॉमर्स और अच्छी बात यह है कि आज की आउक्षन में जो भारती प्लेयर्स हैं उन में फ्रेंचाइजें तो ये दशाता है कि भारत की IPL है भारत के प्लेयर्स की तूती बोल रही है तो जी हाँ आज किसमत बदली है बहुत से प्लेयर्स की तो बहुत से प्लेयर्स के घर में आज दिवाली की रात होगी लगभग बिल्कुल और रितेंदर खास वर सेकर हम टॉप 10 खिलाडियों की बात करें टॉप 10 में छे भारती हैं और चार विदेशी खिलाडी हैं उनमें कुछ जो विदेशी खिलाडी हैं उनके नाम पर सर्प्राइस है जैसे कि मसला निकूलस पूरन के हम बात करें पिछली बार जब पंजाब किंग्स ने लिया तो कुछ भी नहीं कर पाया थे इस बार बहुत महेंगे प्राइस में उनको लिया गया यह बिग हिटिंग एबिलिटी स्ट्राइक रेट हमेशा क्या फ्रेंचाइजी के जहन में रहता हैं बहले ही फ्लॉप हो जाएं मैक्सवेल एक बड़ा एक अच्छा नहीं भी कर रहे हैं फिलाल लेकिन आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप बड़ा कुछ करेंगे उसकी बड़ी एक्जामपल आज जो बिडिंग होई है निकलस पूरन की मैसिव बिडिंग होई है और अगर हम भात्के खिलारी की बिडिंग की बात करते हैं श कि वह कुछ बड़ा कर सकते हैं बहुत बढ़ा कुछ कर सकते हैं अगर हम एक्स्पेक्टेशन की बात करते हैं तो फ्रेंचाइजिस ने एक्स्पेक्टेशन के उपर बहुत बड़े प्राइसेज में अपलैर लिये हैं बिल्कुल और अगरम तेज गिंबासों की बात करें रितिंदर पहली बार जब से IPL शुरू है मेरी याद में कि भारती ये तेज गिंबास IPL आउक्षर में इस तरह से छायर है अब मैं देख रहा था दीपक चैर हो या शर्दुल ठाकूर की बात कर लें आवेश खान की बात कर रहें या प्रसित कृष्णा की बात कर रहें इस चारो खिराड़ियों ने अपने परफॉर्मेंस के दम पे अपने पोटेंशल के दम पे और आने वाले तीन सारों के लिए ऐ ऐसा प्रोस्पेक्ट दिखाए अपने लिए जिस तरह थे फ्रेंचाइजी उन पर पैसे लेकर लग रहा है पैसों की बरसात करने के लिए तूट पड़े उन पर जी आप बिलकुल रजीब देखिए फास बोलर्स की तो दूती बोलती है और यहाँ पे टेस्टीमोनी टू दफैक्ट है आवेश खान जिन्होंने बहुत अच्छा किया पिछले सीजन उनका तो आज तैय था कि बहुत बड़े प्राइस में जाएंगे फ्रेंचाइज वर वाचिंग फॉर हैं और अगर हम बात करते हैं तमाम उन फास बोलर्स की उसमें दीटपक चेहर आते हैं प्रसिद कृष्णा जिन्होंने हाली में कुछ दिन पहले जब फ्रेंचाइज इस प्लैन कर रही थी हमने किसको लेना है किसको नहीं लेना है ही मेड हैड लाइन फॉ गए हैं इतने बड़े प्राइज में गए हैं शादू थाकर एक्सपेक्टिग प्राइज में गए हैं धीपक चैह जिन्होंने इतनी अच्छी पारी खेली जो हमें याद है हमने इंडिया न्यूस पे वो शो किया जब भारत लगबग हारा हुआ मैच जीतने वाला था ची बले बाजी की तो जी हां I'm sure these guys got what they deserved बिल्कुल और राजकमा जी हम पिछले दो तीन सालों से चर्चा भी कर रहे हैं कि भारती बले बाजों से ज्यादा मैफिल लूटने का काम भारती है तेज गेंद बास कर रहे हैं और उसका बड़ा एक्जाम्पल देखने को मिला है IPL के 2022 के मेगा उक्षन में जहां पर किस तरह से हावी रहे हैं इस मेगा उक्षन में और यह तरह की संकेत इसको माना जाए क्या कि वर्ल्ड क्रिकेट में आने वाले समय में भारती तेज गेंद बाजों की तूती बोलने वाली है प्लकुल राजी आपने ठीक का कि एक recognition है पास बोलर्स के लिए भारती है पास बोलर्स के लिए पहले हम लुक फ़वर्ट करके थे कि 140 प्लस का कोई पास बोलर होगा जिसको हम मदद देखते थे कि उसको कैसे टैकल करना है बहले वो बैटली का जब डेब्यू आता भारत के खिलाफ तो एक टेरर था कि भारती वाले बास कैसे खेलेंगे लेकिन आज भारत के पास अपने पास वो ख्रमता है कि भारत के पास कम से कम चार से पांच ऐसे फास बोलर है जो 140 प्लस बाल डालते हैं और जो मैचोर गेंबाज है और वो दिखा है इस IPL के ऑक्षन में कि भा खेले हैं तो इस तरह की जो चीजें है राजीव यह दर्शाती हैं कि भारती क्रिकेट बहुत अच्छी लाइन पर है और हमारी यंक्स्ट्रस में बहुत मादा है आगे अच्छी क्रिकेट खेलने का जी रितनर अगर हम इस मेगा ऑक्षन के पहले दिन को एनलेसिस करें तो एक बात तो बिल्कुल साव नजर आती है कि अगर हम बात करेंगे तो ऑस्टेलिया इंग्लेंड न्यूजिलेंड दक्षिड अपरिका या वेस्टेंडीज के तेस्ट बाजू का चर्चा अब कम होता है मैं अगर टॉप फाइव आउक्षन में सबसे महंगे गिनबाजों की बात करें वहां तो भारती है गिनबाज है यूकि फॉजिसन एक मात रह से गिनबाज है जो अपनी जगा बनाने में काम्याब रहे अब क्या ये अलग तरीके की कहानी कहता है कि आने वाला समय भारती दी थी ये पिछले सीजन मुझे लगता है उनको उसका रिवार्ड मिला है फॉर्गुसन की हम बात करें डील डॉल वले प्लेयर है अच्छे बोलर है शांदार परफॉर्मेंस दी है पिछले सीजन तो यहां पे फ्रेंचाइजिस ने आंका है कि पिछले सीजन अगर हम हाल क कि आईपेल की बात करते हैं जो घटा था वहां पे स्टार परफॉर्मर कौन थे आविश खान ने बहुत अच्छी बोलें की हर्षिल पडेली की तो यॉर्टकर और स्लोर बंस ने कहर मचाया हुआ था तो जी हां फ्रेंचाइज ने फास्ट बोलर में इंवेस्ट किया है व मेगा उक्षन हुआ उसमें एक जो बड़ी इंपोर्टेंट चीज नजर आई कि जो पुराने खिलाडियों को लेकर फ्रेंचाइजी बहुत जादा कह सकते हैं कि दूसरे मोड में नजर आए एक तरफ जहां पर मुंगई इंडियंस ऐसी के फ्रेंचाइजी थी जिसने अप प्रेंच्विन के साथ भी कुछ ऐसे ही हाल हुआ जो डेली कैपिटर्स ने उनको जाने दिया अब क्या बड़ा रिजन आप देख रहे हैं इसके पीछे क्या फॉर्म बहुत जादा इंपॉर्टेंट था या आगने तींस साल तक कौन सा खिलाड़ी आपके साथ रह सकता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट था क्या रिजन आप देख रहे हैं फ्रेंचाईजों की अलग-अलग रंडिकी के अब इसके रहेगी अगर आप बैलनस टीम नहीं उठाएंगे आपको मुख ही खानी पड़ सकती है तो अभी तक जो हमने लेखा जोखा देखा है बड़े प्लेयर्स लिए गए हैं अंक्याप प्लेयर्स लेके फ्रेंचाइज अब बहुत चैन से बैठ सकती हैं बट कल का दिन बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि जो प्लेयर्स अब टीम की टोन को सेट करें कॉंबिनेशन बनाएंगे वो कल आने वाले हैं और जब पूरा स्कॉर्ट त्यार हो जाएगा हम आंक्लर लगा सकते हैं कि कौनसी टीम बेहतर खेल सकती है आने वाली आईपेल में हैं तो जी हां कल बड़ा दिन है लेकिन बड़ी मुबारक बात इशान केशन को मैसिव प्राइस में उनको लिया गया है जी हां बिल्कुल अजी सबसे पहले तो शिकर धवन पंजाबी मुंडा पंजाब से खेलेगा और मुझे पूरा घ्रोसा है जितना मैं शिकर धवन को जानता हूं अजी लग लेकर जा सकते हैं और पंजाब टीम को ऐसे प्लेयर की जरूरत थी शिकर धवन जैसे प्लेयर को अगर वो अब खिलाएंगे शिकर धवन कप्तानी भी कर सकते हैं मुझे लगता है पंजाब को जो much needed impetus था वो शिकर के आने से मिलेगा शिकर की बड़ी form हो सकता है वो कप्तान भी हो आने वाले सीजन में तो मुबारक बाद शिकर दवन को मुबारक बाद पंजाब को और सुरेश रहना का unsold जाना ये दर्शाता है कि वो शायद अपनी पीक को पार कर चुके है वेंचाइजिस उनसे आगे सोच रही है तो जी हाँ यह यह IPL है किसी को तो क्रोड़ पती दिनों में बनाती है और कुछ लोग unsold जाते हैं जिनके लिए आज की रात या कल आने वली जो शाम है वो IPL आउक्षन में जादा अच्छी नहीं रहेगी पैसे में लिए जाते थे भारती इस पिनर से बहुत पैसा बरस्ता दा लेकिन ये 2022 को आउक्षन पहला ऐसा आउक्षन जहां पर भारतीय तेज गिंवाजों ने मैं फिल लूटे का काम किया फिर वो चाहिए दीपक चहर हो खर्शन पटेन हो आविश खान हो या प्रसिति कृष्णा जैसे गिंवाज हो इन सभी ने इस बात की तरफ संकेत एक तरह से दे दिया है कि आने वाला समय भारतीय तेज गिंवाजों का है अब सबकी निगाएं इस ऑप्शन के दूसरे दिन पर लगी होंगी जहां पर तमाम अंसोल खिराडी है जिन पर फ्रेंचाइजी दुबारा से रंडीती बनाएंगे दुबारा से सोचेंगे कि इन खिराडियों को कैसा लिया जाए और साथ ही उन युवाज खिराडियों प हमारे साथ जूने के लिए